नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Vinod Prajapat और आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके जो डेस्कटॉप है उसके ऊपर जो आइकन्स आपको शो होते हैं, कई बार क्या होता है कि इश्यू होता है कि आपको वो आइकन्स आपके शो नहीं होते हैं, आपका जो डेस्कटॉप है वो बिल्कुल ब्लैंक होता है, जो कि कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। अब यहाँ पे मैं कहीं पे भी कुछ भी देखूँ तो यहाँ पे मुझे कोई भी आइकन शो नहीं कर रहा है। तो ये क्या है इश्यू है कि इस तरह के इश्यू आपको बहुत सारी जगह आपको देखने को मिलेगा। अगर आप एक डेस्कटॉप इंजीनियर हैं, इस तरह का काम करते हैं, तो आपके जो क्लाइंट्स होंगे, जो आपके यूज़र्स होंगे, उससे ये रिक्वायरमेंट आपको हमेशा सुनने को आएगी कि हमारा जो डेस्कटॉप है उस डेस्कटॉप के ऊपर हमें आइकन्स शो नहीं हो रहे हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आप इस जो इश्यू का आप रिजोल्व कैसे करोगे, इसके लिए आपको मैं प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको क्या करना है, स्क्रीन के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पे दिखाई देगा एक व्यू टैब। व्यू टैब के यहाँ पे आपको सबसे लास्ट में चले जाना है और यहाँ पे आपको दिखाई देगा Show Desktop Icons. ये क्या किया होगा कि बाय डिफ़ॉल्ट यूज़र्स को पता नहीं होता है और वो क्या कर देते हैं, Settings क्या इस तरह की कुछ Settings में चेंजेस कर देते हैं और उनको पता ही नहीं चलता है और उनके आइकन्स चले जाते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे इन ये क्या है, डिसेबल है, तो इसको एनेबल कर देंगे अपन। तो जैसे ही एनेबल करेंगे, अपने जितने भी डेस्कटॉप के ऊपर आइकन्स है वो वापस से शो होने वाले चाहिए। तो ये जो था, इस तरीके से आप डेस्कटॉप के ऊपर आइकन्स को शो कर सकते हैं। अगर किसी की रिक्वायरमेंट है कि मुझे डेस्कटॉप के आइकन्स को हाइड करने हैं तो सेम प्रोसीजर अपनाना है। ये भी अनेबल है तो यहाँ पे Show Desktop Icons को अभी अब मैं क्या कर दूंगा, यहाँ से डिसेबल कर दूंगा। अगेन ये क्या हो जाएगा, यहाँ से हाइड हो जाएंगे डेस्कटॉप से आइकन्स। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, डेस्कटॉप के ऊपर जो आइकन्स है अगर शो नहीं हो रहे हैं तो उनको आप शो करा सकते हैं। शो है और किसी की रिक्वायरमेंट है कि मुझे हाइड कराना है तो आप हाइड भी कर सकते हैं। तो मैं वापस से इनको क्या कर देता हूँ, शो कर देता हूँ यहाँ पे Show Desktop Icons. तो ये जो है हमारे आइकन्स वापस से हमको शो होने लग गए हैं। तो आज के इस वीडियो में हमने देखा है कि डेस्कटॉप के ऊपर जो इश्यू आते हैं कि हमारे जो आइकन्स है वो हाइड है या शो हैं, तो इस तरह के जो इश्यूज अपने सामने को देखने को मिलते हैं, तो हम किस प्रकार से इनका सॉल्यूशन करते हैं, ये आज की इस वीडियो में हमने जाना है। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही में यह वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।